श्रीमत भागवत की कथा बल साध्य नहीं हैं आप बल पूर वक्त कथा नहीं करा सकते कही बार हमुल हमारे ईसे लोगों से भी पाला पड़ता है कैसे होते हैं गुंडा टाइब के कई बार हुआ है पहले अब तो नहीं पहले जब हमारी कथा इतनी लोग नहीं सुनते थे तो कभी-कभी होती थी एक आध बार ऐसे छित्रों में भी जाना हुआ जहां बल का ज्यादा प्रयोग और हमसे ज्यादा अनुभव तो हमारे पुझ गुर्दे पुझ पिता जी महारा जैसे राम जी की स्थिति हुई वैसे व्यास जी की स्थिति यजमान बोल रहे हैं बोले कि हमने आपकी भागवजी रखी नहीं आपकी व्यास पीट अपने पास रखी नहीं आपके माइक वाइक तबला साजवा सब छोड़ रहे हैं यही दक्षणा मान लो नहीं तो हम सब अपने पास जैसे आयो वैसे चले जाओ दक्षणा की बात मत करना कि ऐसे लोगों के बीच भी कथा हुई है ऐसी ऐसी कथाएं भी हुई है कि छटवे दिन यजमान गायव कि एक कथा हमने करी उसका तो आज तक मैं पैसा दे रहा हूं टेंट वाले को लाई वाले को भौजन वाले को आज भी थोड़ा avoir करके दे रहा हूं हूं क्यों 500 शचच्वे दुनी है अज तक मिले ही नहीं हो आज साथ दिन की कथा करन सब मंच पर आया तो टेंट वाले भी खड़े थे लाइट वाले भी खड़े थे भौजन वाले भी खड़े थे सब लोग खड़े महाराई जी हमने क्या बिगाड़ा आप तो कहीं और कथा कर लोगे हम अपने घर किस चलाएं में भाइया देंगे हम पडूड़ो तो कहां गए बोलो कोई पता नहीं कहां है आज तक नहीं मिले भागवत की कथा धनसाध्य नहीं है अब देखो उसके यहां भी कथा हो गई मतलब मैंने मन में क्या सोचा कि बताओ श्री जी की कृपा थी वो कुछ नहीं खर्च करने वाला फिर भी उसके यहां कथा हो गई साध्य दिन हुई कथा क्योंकि उसका पूर्व का कोई ऐसा कोई भाव होगा श्री जी ने उस पर भी अनुग्रह किया बड़े बड़े गुंड़ा वह अपने बल के हट पर कथा करा ले तो उसके यहां भी कथा हो गई धनसाध्य नहीं है बलसाध्य नहीं है साध्य नहीं है आपकी बहुत पहचान है आपकी बहुत साध्य नहीं है बहुत यग्य की है तो आप क्या कता हो नहीं लिख लीजेगा श्रीमत भागवत की कता करपा साध्य है केवल करपा से हो सकती है नहीं तो नहीं हो सकती चाहिए आप लाख कोशिश कर लो आप लाख योजनाएं बनानों, लाख कोशिश कर लो, करोणों खर्च कर दो अगर श्री जी की अनुग्रह नहीं है, लाल जी की कृपा नहीं है वे नहीं चाहते तो होगी ही नहीं, नहीं हो पाएगी तो ये कृपा है भगवत भाव का किसी भी रूप में उपस्थित होना, ये आपकी शमता नहीं है ये श्री जी की कृपा होती है, तब ही हो सकता है आप अपनी इच्छा से नहीं चाह सकते कि आपके चित्त में भक्ती प्रगट हो, आपको यनुष्ठान कराओ हाँ, सुनकर के आपको प्रेणा जरूर मिल जाती है, देखकर के आपको प्रेणा जरूर मिल जाती है, पर वो करतव्य करतव्य शील श्री जी की कृपा से ही होता है थाकुर जी के अनुग्रह से ही होता है तो यह बहुत बड़ी कृपा है मैं कथा कह पा रहा हूं इसमें मेरी योग्यता नहीं है अच्छे से अच्छे बोलने वाले लोग दुनिया में हैं अच्छे से अच्छे शब्दों का चैन करने वाले लोग उनके पास इतने परियावाची शब्द वो एक शब्द के नेक अर्थ कर सकते हैं अच्छे से अच्छे लच्छेदार वानी बोलने वाले लोग दुनिया मे में भरे पड़े हैं पर सब कथा नहीं कहते हैं कि कथा कौन कहता है जिसको ठाकुर जी चाह रहे हूं कि जे कथा कहे वहीं कह रहा है और उसमें भी जैसे खाद में मिलावट हो गई है, दूद की सामेग्रियों में मिलावट हो गई है, बोजन में मिलावट हो गई है, आज कलकथाओं में भी मिलावट हो गई है, स्वच्छन्द ठाकुर्जी की लीला, अनुभव करना और कहना, यह भी ठाकुर्जी की कृपा है, व्यासमंच का प्रयोग भी लोग अनेक अनेक साधनों के लिए करते हैं कोई व्यासमंच का प्रयोग धन कमाने के लिए करता है कोई व्यासमंच का प्रयोग पॉपुलरिटी के लिए करता है कोई व्यासमंच का प्रयोग दान लेने के लिए करता है कि व्यासमंच का एक ही प्रयोग है कि स्वयम उस रस में डूबे और फिर जो सुनने आवे उनको भी डुबावे यही प्रयोग है व्यासमंच का कि निगं कल्प तरोर गलितं फलं सुक मुखाद अम्रित द्रव शयुतं पवत भागवत अम्रसमालयम मुहर होर सिकाभ भी भाव का श्रीमत भागवची वगल में आपको सुखदेव जी दिख रहे हैं पीछे वाले इनको दिख रहे हैं कि पीछे वाले में ही दिख रहा हूं तो बहुत बड़ी बात है दिख रहा हूं ना कोई बात में हम दिखें यह जरूरी नहीं सुनाई देने चाहिए सुनाई तो दे रहें ना तो बस सुनो भागवची के बगल में सुखदेव जी बैठे हैं यह अजमान परिबार इनका पूजन करते हैं कि सुखदेव जी को ने वह व्यास हैं बागवची के वक्ता है कि वास्तों में सुखदेव जी का स्वरूप देखोगे तो स्वरूप में आपको लगेगा कि एक एक पक्षी है पर वास्तों में हमको उनके स्वरूप नहीं उनके गुण देखने हैं उनका का गुण ऐसा व्यास होना चाहिए कि सुकु का गुण कैसा होता है तोता का गुण कैसा होता है तोता जिस फल में मुख लगाता है वह मीठा हो ही जाएगा अब इसमें दौनों बात होती है कि या तो वो फल में मुख लगाता है तो फल मीठा हो जाता है और दूसरी बात ऐसी है कि तोता की इतनी पहचान है कि वो मुहीं मीठे फल में लगाता है उसको इतना पहचान है कि बारसी पहचान जाता है कि फल मीठा है कि नहीं उसी में भाद मुर्तत द्रवशाईयों तो तो पूरा फल नहीं खाता केवल मुख लगाता है और मुख लगा करके स्वेंबी रस लेता है और जैसे ही चौच बहर निकलता है न तो उसकी चौच बहर निकलते ही उस इस्थान में से कुछ रस टपक करके नीचे गिर जाता है और उस रस टपके हुए रस में कई सारे चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे जीव आ करके उससे रस ले लेते हैं कि कहने का विप्राय क्या है वक्ता को भी ऐसा ही होना चाहिए श्रीमत भागवत फल है और मीठा फल है कि इस फल में अपनी बुद्धी लगा करके अपना मन लगा करके यहां से रस को सिंचन करें यहां से रस को ग्रहन करें कि स्वयम भी रस में परिपुर्ण हो जाए और सामने जितने श्रोता बैठें उनको भी उस रस का अस्वाधन करा दें यह वक्ता का लक्षन होना चाहि इसलिए सुकदैव जी को प्रतम बक्ता मैना गया